एक्सरसाइज 2.7 इसमें Question No 1 है, find two consecutive positive integers whose product is 71। तो इसमें हमें कहते हैं कि, अ, एक्सरसाइज 2.7 में जितने भी, अ, क्वेश्चन है वो स्टेटमेंट क्वेश्चंस है, ठीक है। अ, तो पहले क्वेश्चन में हमें कहते हैं कि find two consecutive positive integer, कि दो पॉजिटिव इंटीजर्स को मुसलसल कंसेक्यूटिव, एक यानी एक दूसरे के बाद, सही है ना, दो कंसेक्यूटिव या दो मुसलसल पॉजिटिव इंटीजर को आप मालूम करें हुज प्रोडक्ट, यानी जिसका प्रोडक्ट यानी मल्टीप्लिकेशन ज़रब इस 72, वो क्या है, 72 है। कंसेक्यूटिव का मतलब है मुसलसल, सही है ना, दो लगातार, ठीक है, वो इंटीजर है पॉजिटिव जिनके मल्टीप्लिकेशन या ज़रब से 72 आता है। तो इसका सलूशन हम इस तरह करेंगे कि लेट हम ये अपनी तरफ से मान लेते हैं ना, लेट करते हैं कि फर्स्ट पॉजिटिव इंटीजर हमारे पास क्या है, वो है x, अपनी तरफ से हम ले लेते हैं। सेकंड पॉजिटिव इंटीजर क्या होगा, उन्होंने कहा कि कंसेक्यूटिव है, यानी x के बाद जो आएगा वो x प्लस वन होगा, ठीक है। मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ ना, अगर एक इंटीजर मैंने 4 लिया तो 4 के बाद क्या आता है, 5 आता है, ठीक है। तो 5 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ 4 प्लस 1, ठीक है। तो ये दो कंसेक्यूटिव इंटीजर हमने अपनी तरफ से मान लिया। पहला मैंने x लिया, दूसरा मेरे पास x प्लस वन है क्योंकि दूसरा x के बाद है, सही है ना, तो x प्लस वन, ठीक है। तो वो कहते ये कंडीशन क्या है, कंडीशन जो क्वेश्चन में हमें दी गई है वो है कि दोनों का प्रोडक्ट यानी x, दोनों इंटीजर, फर्स्ट इंटीजर ऐसे हम कहेंगे ना, फर्स्ट इंटीजर इसका और सेकंड इंटीजर, इनका प्रोडक्ट क्या है वो 72 के इक्वल है। तो फर्स्ट इंटीजर हमारे पास x है, सेकंड इंटीजर हमारे पास x प्लस वन है, ये हमारे पास क्या हुआ ये 72। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर तो एक इक्वेशन इससे बन गई। अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, x और x मल्टीप्लाई हो जाएगा तो x स्क्वायर, x और 1 तो x इक्वल टू 72, सही है।
एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, ये दूसरे साइड लेके आए तो माइनस सेवेंटी टू आ जा, हो जाएगा, प्लस सेवेंटी टू है तो माइनस सेवेंटी टू। अब ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और इससे हमने x की वैल्यू यानी कीमत को मालूम करना है। तो इसको हम फैक्टराइजेशन से, कंप्लीटिंग स्क्वायर से, क्वाड्रेटिक फार्मूला, इन तीन मेथड में से किसी एक पे करते हैं। तो मैं फैक्टराइजेशन से करता हूँ। देखो ये इधर कोएफिशिएंट वन है, वन और माइनस सेवेंटी टू ये करें, one and minus seventy two, तो इससे आता है माइनस सेवेंटी टू। दो नंबर जिसके प्रोडक्ट से माइनस सेवेंटी टू आए और जिसके एडिशन या सब्ट्रैक्शन से मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट आ जाए, तो मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट क्या है, प्लस वन। इस मेथड से हम करते हैं। तो देखो दो नंबर कौन से है जिसके प्रोडक्ट से हमारे पास 72 आता है, तो वो 9 और 8 है, सही है ना। अब ज़रा 9 और 8 को देखते हैं ना, 9 और 8 को, तो इसके एडिशन से तो सेवेंटी, सॉरी इसके मल्टीप्लिकेशन से 72 आता है, इसके एडिशन से 17 आता है, सब्ट्रैक्शन से 1 आता है। तो देखते हैं, देखो ये 9 और ये 8, सही है। तो ये देखिए इधर हमारे पास प्लस वन आना चाहिए और ये सब्ट्रैक्शन से, तो दोनों के साइन डिफरेंट होंगे, सही है ना। यानी एक का माइनस होगा और एक का प्लस होगा। बड़ा जो नंबर होगा इन दोनों में से तो उसका साइन ये होगा जो इधर हमारे पास रिजल्ट, रिक्वायर्ड रिजल्ट से नंबर से आ, उसके पास उसके साथ जो नंबर जो साइन होगा वो बड़े नंबर का होगा। तो ये देखो प्लस इसके साथ और दूसरे का फिर ऑटोमेटिकली माइनस, प्लस और ये माइनस, इधर भी इसी तरह ले ले तो ये देखो प्लस वन हुआ और ये माइनस सेवेंटी टू इससे आता है। तो इसको हम फिर इस तरह लिखते हैं, देखो एक्स स्क्वायर और प्लस ये नाइन और एट जो है, नाइन माइनस एट और ये एक्स, यानी इस मिडिल टर्म की जगह हम इस तरह ये दोनों लिख लेंगे, minus seventy two equal to zero, x square plus nine x minus eight x minus seventy two equal to zero. ये एक्स अंदर मैंने मल्टीप्लाई किया। अब इन दोनों के पेयर बना दे, ये फर्स्ट पेयर, ये सेकंड पेयर, ठीक है। अब इन पेयर से हम कॉमन लेते हैं, तो इस पेयर से कॉमन हो जाएगा x, तो x square है, x common हुआ तो x आ गया, प्लस नाइन आ जाएगा, x कॉमन निकल गया बाहर तो प्लस नाइन रह गया। अब देखो एट और सेवेंटी टू ये दोनों हैं, तो ऐसा नंबर जो एट और सेवेंटी टू दोनों को डिवाइड करे तो वो हम कॉमन निकालेंगे, तो वो हमारे पास एट है, एट है ना, वो सेवेंटी टू को डिवाइड करता है और ख़ुद अपने आप को भी डिवाइड करता है, तो एट मैंने निकाल लिया। अब ये देखें कि यहाँ पर माइनस पेयर के स्टार्ट में आया है तो उसको भी बाहर निकालें, माइनस को भी मैं निकाल रहा हूँ। अब देखो आपके पास एट जब एट पे डिवाइड हो जाए तो वन आ जाएगा, वन एक्स, हाँ, और माइनस हमने कॉमन निकाला है तो इस इधर जो साइन होगा वो उलट हो जाएगा, माइनस था तो प्लस। अब देखिए माइनस हमने कॉमन निकाला है तो साइन प्लस और 72 डिवाइड बाय 8 करें तो इससे क्या आएगा, नाइन आएगा, इक्वल टू ज़ीरो। अब ये जो देखिए ये दोनों एक जैसे है तो इसको हम एक फैक्टर ले लेंगे, x प्लस नाइन इंटू जो कॉमन है उसका हम दूसरा फैक्टर बनाएंगे और इसके साथ मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन में लिख लेंगे x minus eight equal to zero. अब इस x प्लस नाइन इस फैक्टर को हम ज़ीरो के बराबर ले लेंगे और x माइनस एट जो है इसको हम ज़ीरो के बराबर ले लेंगे। इधर से x की वैल्यू निकालें तो ये प्लस नाइन है, दूसरे साइड ये चला जाएगा तो minus nine equal to minus nine. इसी तरह इसको देखें तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस एट है, दूसरे साइड लेके जाए तो ये प्लस एट होगा। अब देखो x की दो वैल्यू आए है, एक माइनस नाइन और एक प्लस एट, और नाइन भी इंटीजर है और एट भी इंटीजर है, सही ना, लेकिन ये एक नेगेटिव इंटीजर है माइनस नाइन, और उन्होंने हमें कहा है कि टू पॉजिटिव इंटीजर, तो हम पॉजिटिव इंटीजर लेंगे। एट हमारे पास पॉजिटिव है तो एट एक्स, अ, हमारे पास जो है ना प्लस एट पॉजिटिव इंटीजर ये आया है, तो ये वैल्यू हम कंसिडर करेंगे, ये हम लेंगे, ये नहीं लेंगे क्योंकि नेगेटिव इंटीजर का तो उन्होंने नहीं किया है। तो जो फर्स्ट इंटीजर है positive integer, first positive integer वो हमारे पास क्या आया, वो हमारे पास था x और x हमारे पास एट, तो फर्स्ट पॉजिटिव इंटीजर एट आया। अब दूसरा हमारे पास सेकंड क्या था, सेकंड पॉजिटिव इंटीजर, सही है ना, वो x प्लस वन था, हमने लिया x प्लस वन है तो हम एट प्लस वन तो nine. Second integer positive integer हमारे पास क्या आया, वो हमारे पास नाइन आया। तो दो पॉजिटिव इंटीजर हमारे पास जो हमसे मांगे गए थे क्वेश्चन में, तो वो कौन कौन से है? एक एट है और एक नाइन है। एट और नाइन का आप मल्टीप्लिकेशन या प्रोडक्ट करें तो उससे सेवेंटी टू आता है कि नहीं? तो एट नाइन आर सेवेंटी टू, तो वो भी सही है। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अच्छा, एक्सरसाइज 2.7 में Question No 2 है, the sum of the squares of three consecutive integer is 50, find the integers. इस सवाल में हमें कहते हैं कि थ्री कंसेक्यूटिव इंटीजर्स है, उनके स्क्वायर का सम हमारे पास क्या आता है? 50 आता है। तो अगर हम फर्स्ट जो इंटीजर है वो x लेते हैं तो दूसरा इंटीजर हमारे पास क्या होगा? X प्लस वन, तीसरा x प्लस टू। फिर हम हर एक इंटीजर का स्क्वायर ले लेंगे, ठीक है, और उसका हम सम करेंगे, उसको हम एड करते हैं तो उसको हम इक्वल टू 50 लेंगे। इस सवाल को सॉल्व करने का तरीका ये है। तो सलूशन करते हैं इस क्वेश्चन का। मैं अपनी तरफ से लेता हूं कि फर्स्ट इंटीजर हमारे पास क्या है, लेट फर्स्ट इंटीजर वो हमारे पास वो है x। सेकंड इंटीजर वो क्या हो जाएगा, कंसेक्यूटिव है तो x के बाद x प्लस वन, x के बाद ही आएगा। थर्ड इंटीजर क्या है, वो x प्लस टू। अब जो कंडीशन हमें दिया गया है क्वेश्चन में, जो क्वेश्चन में कंडीशन है हमें कि इन तीन इंटीजर जो है, ये जो थ्री इंटीजर्स है इनके स्क्वायर का सम, यानी x का, इसका स्क्वायर क्या होगा, स्क्वायर, इसका स्क्वायर हमारे पास स्क्वायर ऑफ फर्स्ट इंटीजर क्या होगा, स्क्वायर ऑफ फर्स्ट इंटीजर वो हमारे पास x स्क्वायर होगा। इसी तरह स्क्वायर ऑफ सेकंड इंटीजर वो होगा x प्लस वन होल स्क्वायर। इसी तरह स्क्वायर ऑफ थर्ड इंटीजर वो होगा x प्लस टू होल स्क्वायर। तो इन तीनों के स्क्वायर का सम, सही है ना, कंडीशन है sum of squares of three consecutive मुसलसल या लगातार इंटीजर्स वो इक्वल है किस चीज़ के, वो 50 के इक्वल है, यानी x square plus x plus one square first integer plus second integer plus third integer वो इक्वल है 50 का। अब ये एक इक्वेशन आ गया, इस इक्वेशन को हम सिंप्लीफाई करते हैं तो ये होगा x square plus x plus one whole square, इसको हम a plus b whole square formula से ओपन करते हैं तो ये हो जाएगा पहले इसका स्क्वायर, फिर वन का स्क्वायर, फिर टू फॉर्मूले का x और वन का प्रोडक्ट। इसी तरह इसको भी करते हैं, x का स्क्वायर, फिर टू का स्क्वायर, फिर प्लस टू एक्स और टू, इन दोनों का प्रोडक्ट इक्वल टू फिफ्टी। अब देखो x square plus x square plus one two x, x square four और ये हो जाएगा फोर एक्स इक्वल टू फिफ्टी। अब one x square, one x square और वन एक्स स्क्वायर, इनको तीनों को जमा करें तो इससे आ जाएगा three x square, two x और फोर एक्स, इससे आ जाएगा six x, one plus four इससे आ जाएगा फाइव इक्वल टू फिफ्टी। ठीक है, अब इस फिफ्टी को दूसरे साइड आप लेके आए इक्वेशन के, तो ये हो जाएगा three x square plus six x plus five minus fifty equal to zero. तो ये हो जाएगा three x square six x minus forty five equal to zero. ये हमारे पास इक्वेशन आया। अब देखें three x square plus six x minus forty five equal to zero, इसको मैं इधर लिखता हूँ three x square plus six x minus forty five equal to zero. इसको मैं मिटा देता हूँ। इसको फर्दर हम मज़ीद हम इसको सिंप्लीफाई या मुख्तसर कर सकते हैं। <coughs> इससे हम थ्री कॉमन कर सकते हैं। देखो थ्री कॉमन हो जाएगा तो यहाँ से देखिए वन एक्स स्क्वायर ये आ जाएगा। यहाँ देखो थ्री हमने कॉमन निकाला, यानी सिक्स को थ्री पे डिवाइड करो तो क्या आ जाएगा two x minus forty five को थ्री पे डिवाइड करो तो फिफ्टीन इक्वल टू ज़ीरो। अब थ्री पे बोथ साइड डिवाइड करें क्योंकि यहाँ से हमने इसको ख़त्म करना है, तो ये हमारे पास हो जाएगा x square Two x minus fifteen equal to zero divide by three divide by three, तो ये कैंसिल हो जाएगा, x square plus two x minus fifteen equal to zero. अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, फैक्टराइजेशन से भी हल हो सकता है, कंप्लीटिंग स्क्वायर से भी और क्वाड्रेटिक फार्मूला से भी। मैं फैक्टराइजेशन मेथड से इसको करता हूँ। तो देखो वन और माइनस फिफ्टीन मल्टीप्लाई करो तो इससे क्या आता है, वन और माइनस फिफ्टीन, तो माइनस फिफ्टीन। दो नंबर मैंने ऐसे ढूंढने होंगे जिसके मल्टीप्लिकेशन से माइनस फिफ्टीन आता हो, एडिशन से या सब्ट्रैक्शन से टू आता हो। तो देखो थ्री और फाइव, थ्री और फाइव इसको मल्टीप्लाई करो तो फिफ्टीन, सब्ट्रैक्शन से टू आता है। तो इसको ट्राई करते हैं, देखो फाइव और थ्री, चूंकि इन दोनों के सब्ट्रैक्शन से हमारे पास आता है टू, तो इन दोनों के अलामात में डिफरेंट लूँगा फाइव और थ्री के। अब बड़े वाले की जो अलामत होगी तो वो साइन होगा, तो वो कौन सा होगा, जो यहाँ पर होगा। तो फाइव और थ्री में बड़ा कौन सा होगा, कौन सा है, तो वो फाइव है, और उसकी साइन में क्या लूँगा, जो यहाँ पर है वो प्लस, तो दूसरे का फिर माइनस। जब सब्ट्रैक्शन से आता हो तो दोनों के अलामात क्या होंगे, वो डिफरेंट होंगे, और यही साइन के साथ यही नंबर इधर भी ले, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन एक्स स्क्वायर। अब देखिए ये हो जाएगा x, और ये जो दो नंबर्स के पेयर है ना वो इधर लेके फाइव माइनस थ्री, ठीक है। तो ये फाइव माइनस थ्री इधर से क्या आता है, टू आता है, सही ना। Minus fifteen equal to zero. अब इस इक्वेशन को फर्दर आप इस तरह लेके एक्स स्क्वायर प्लस ये एक्स अंदर मल्टीप्लाई करें तो five x minus three x minus fifteen equal to zero. अब दो पेयर बना दें, इस पेयर से एक्स कॉमन होता है तो ये क्या हो जाएगा, एक्स एक्स स्क्वायर है, एक्स कॉमन निकला तो एक्स रह गया, प्लस एक्स कॉमन बाहर हमने निकाला तो फाइव, और इस पेयर से हम क्या कॉमन कर सकते हैं, थ्री। थ्री मैंने कॉमन कर लिया क्योंकि थ्री खुद को भी डिवाइड करता है और फिफ्टीन को भी डिवाइड करता है, सही है, वो मैंने निकाला। अब माइनस इस पेयर यानी जोड़े के स्टार्ट में आया है तो उसको भी बाहर निकालेंगे, माइनस साइन को भी निकाला, तो इधर पहले माइनस साइन था तो प्लस साइन, थ्री था तो वन, थ्री जब थ्री को डिवाइड करें तो वन, और एक्स इसी तरह माइनस साइन था माइनस कॉमन निकला तो साइन उलट हो जाएगा, प्लस रह जाएगा। 15 को 3 पे डिवाइड करें तो 5 आ जाएगा इक्वल टू 0। अब ये दोनों एक जैसे हैं तो इनका एक फैक्टर लिख के फिर मल्टीप्लिकेशन जो हमने कॉमन निकाले हैं ये दो x और माइनस थ्री, इसका दूसरा फैक्टर लेके इक्वल टू 0। अब देखो x प्लस फाइव इसको आप 0 के बराबर ले लें और x माइनस थ्री को आप 0 के बराबर ले लें, ठीक है। इधर से x की वैल्यू निकालें, प्लस फाइव है दूसरे साइड पे चला जाएगा तो माइनस फाइव, ठीक है। x माइनस थ्री है, थ्री को दूसरे साइड पे लेके जाए तो x इक्वल टू थ्री। अब x की दो वैल्यू आ गई, एक माइनस फाइव आ गई और एक थ्री। अब हमने कौन सी वैल्यू लेनी है, माइनस वाला ले ले या थ्री वाला ले ले, क्योंकि यहाँ पर तो हमें ये नहीं कहा है कि पॉजिटिव इंटीजर या नेगेटिव इंटीजर, उन्होंने सिंपली कहा है कि टू कंसेक्यूटिव इंटीजर, सही है ना। तो हम दोनों वैल्यू ले सकते हैं, ठीक है, माइनस फाइव भी ले सकते हैं और थ्री भी लिख सकते हैं, ठीक है, एक्स की लेते हैं, ले सकते हैं, और इससे हम आ, मतलब दो अदर जो इंटीजर्स है वो मालूम कर सकते हैं। Let's try it. X की वैल्यू हमारे पास माइनस फाइव और थ्री आ गई, सही है। पहले हम प्लस थ्री लेते हैं तो first positive integer, sorry positive नहीं, फर्स्ट इंटीजर हमारे पास जो हमने लेट किया था अपनी तरफ से लिया था वो x, वो मैंने थ्री लिया। सेकंड क्या हो जाएगा, वो x प्लस वन यानी थ्री प्लस वन तो फोर आ जाएगा। थर्ड इंटीजर हमारे पास क्या हो जाएगा, वो x प्लस टू है इधर ना, तो थ्री प्लस टू फाइव, तो मेरे पास थ्री फोर फाइव ये दो, ये तीन इंटीजर आ गए, लेकिन तीनों के तीन पॉजिटिव इंटीजर्स का एक सेट हमारे पास आ गया, थ्री फोर और फाइव, ये थ्री इंटीजर्स हैं। अब इसको हम चेक करते हैं सवाल की कंडीशन के मुताबिक कि इनके sum of the square of three consecutive integer is 50, किस के स्क्वायर के सम से हमारे पास 50 आता है कि नहीं। थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, तो ये हमारे पास क्या होगा, ये चेक है ना, देखो ये मैं चेक करता हूँ, three square nine, four square sixteen और ये ट्वेंटी फाइव, ये करें तो इससे हमारे पास क्या आता है फिफ्टी, ये आ गया, ठीक है। अब अगर मैं ये x equal to minus five लूँ For x equal to minus five, क्योंकि सवाल में तो उन्होंने नहीं कहा कि पॉजिटिव इंटीजर, तो मैं प्लस थ्री वैल्यू लूँगा तो मेरे पास ये तीन पॉजिटिव इंटीजर का सेट्स आ गए जिसके स्क्वायर के सम से 50 आता है। ठीक है, तो फर्स्ट पॉजिटिव इंटीजर मेरे पास वो है x, first sorry first integer, that was a tongue slipping कि मैंने पॉजिटिव इंटीजर कहा, सही ना। फर्स्ट इंटीजर मेरे पास माइनस फाइव आ गया। ठीक है, second integer x plus one minus five plus one तो माइनस फोर आ जाएगा। थर्ड इंटीजर मेरे पास क्या होगा, x plus two minus five plus two minus three. तो मेरे पास थ्री इंटीजर्स आ गए, एक माइनस फाइव, एक माइनस फोर और एक माइनस थ्री, यानी ये मेरे पास तीन नेगेटिव इंटीजर्स जो है उनका एक सेट आया। तो देखते हैं कि ये चेक करते हैं, ठीक है, कि इनके स्क्वायर के सम से 50 आता है कि नहीं। तो minus five square plus minus four square plus minus three square, तो ये हो जाएगा twenty five square of a negative number is always positive. ठीक है, तो ये 16 और ये 9 से आता है 50। तो हमारे पास बोथ केसेस पॉजिटिव इंटीजर और नेगेटिव इंटीजर दोनों के लिए ये सही है। 3 4 5 और ये minus five minus four minus three. ठीक है, तो ये हमारे पास क्या गए हैं, थ्री नंबर से इंटीजर से जिनके स्क्वायर के सम से 50 आता है। और ये हमसे सवाल में मांगा गया था कि आप ऐसे थ्री थ्री इंटीजर्स को आप मालूम करें जिनके स्क्वायर के सम से 50 आता हो, तो वो 3 4 5 है, plus three plus four plus five और माइनस के साथ भी आप ले सकते हैं minus three minus four minus five.